हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? रोज़ की तरह मैं लेकर आई हूँ बहुत ही काम की वीडियो जिससे आपका काम बहुत ही आसानी से हो जाएगा और कुछ ऐसे छोटे छोटे जुगाड़ जिसे अगर हम अपनाएँ तो हमारी लाइफ तो आसान होती ही है, साथ ही साथ हमारे पैसों की भी बचत होती है। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, पसंद आता है तो फैमिली और दोस्तों में ज़रूर शेयर करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज की जो सबसे पहली टिप है ना, उसमें हम साड़ी की फोल्डिंग देखेंगे। अक्सर क्या होता है ना कि हम साड़ी को जब रखते हैं तो उसका जो ब्लाउज पीस होता है वो अलग रह जाता है और साड़ी हम अलग सेट करके मतलब रख देते हैं। तो जब टाइम पर हमें कहीं जाना होता है, इसे निकालना होता है तो मिलता नहीं रहता। तो आज इसकी एक फोल्डिंग का ऐसा आपके साथ तरीका शेयर करने वाली हूँ जिससे आप इसको बहुत ही अच्छे से ऑर्गेनाइज़ करके रख सकते हैं और जो हमारा साड़ी और ब्लाउज़ है ना, दोनों एक साथ रहेगा। तो आपको क्या करना है, नॉर्मली जैसे हम साड़ी को फोल्ड करते हैं ना, बस उस तरीके से आप इसको फोल्ड कर लीजिए। वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो इसलिए मैंने पहले ही से यहाँ पे फोल्ड करके रख लिया है। उसके बाद आपको क्या करना है, ब्लाउज़ को इस तरीके से साड़ी के बीचों बीच सेंटर में हमें अंदर की तरफ से इस तरीके से डालना है। उसके बाद आप इसके सारे हुक्स लगा दीजिए। उसके बाद इसमें हमें इस तरीके से ब्लाउज़ को फोल्ड कर लेना है ताकि ये इसी में इस तरीके से सेट हो जाए। उसके बाद हमें करना है ऊपर से एक फोल्ड इस तरीके से। तो देख सकते हैं आप, ब्लाउज़ बहुत ही अंदर अच्छे से सेट हो रखा है। कुछ इस तरीके से आप उसको सेट कर लीजिए। उसके बाद दूसरे साइड से हमें इस तरीके से फोल्ड करने के बाद जो नीचे वाला हिस्सा है ना, वो लाकर ब्लाउज़ के अंदर इस तरीके से टक कर देना है। तो ये हमारी एक बहुत ही सुंदर सी फोल्डिंग भी बन के तैयार हो जाती है। साथ ही साथ जो हमारी साड़ी और ब्लाउज़ है ना, एक साथ रहेंगे। जब आप कहीं जाएंगे तो ईज़िली आपको मिल भी जाएगी। तो उम्मीद करती हूँ साड़ी की ये फोल्डिंग आपको ज़रूर यूज़फुल लगी होगी। चलिए देखते हैं नेक्स्ट टिप कौन सी है। अक्सर क्या होता है, हम लेडीज़ जब कहीं ट्रैवल पर करते हैं तो हमारे पास कुछ ऐसे सामान होते हैं जिन्हें हमें उसे सही से रखना होता है। कभी-कभार हम पर्स में रखते हैं लेकिन कुछ चोरी वगैरह का डर होता है। लेकिन ये जो पेटीकोट हम जो वेयर करते हैं जब हम कहीं बाहर जाते हैं तो यहाँ पर हम एक बहुत ही हिडन पॉकेट बना सकते हैं। इस तरीके का पर्स रहता है ना, जो हम ज्वेलरी वगैरह लाते हैं तो कुछ मिलता है, तो इस तरीके का आप पर्स ले लीजिए और पेटीकोट के अंदर इस तरीके से सेफ्टी पिन के हेल्प से टक कर लीजिए अंदर की तरफ से। तो ये एक बहुत ही अच्छा सा पॉकेट बन जाता है जिसमें आप अपने कुछ भी ज़रूरी सामान हो, ज्वेलरी हो या पैसे हो, आप इजीली उसमें रख कर कहीं भी ट्रैवल कर सकते हैं, किसी को पता भी नहीं चलेगा। और इस तरीके से आप उसको यूज़ भी कर सकते हैं। तो ये था ना बहुत ही यूज़फुल टिप। अगर यूज़फुल लगा है तो प्लीज़ इसे एक लाइक ज़रूर करिएगा। और मेरा ये वीडियो आप कहाँ से देख रहे हैं, किस गांव से, शहर से देख रहे हैं, वो भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन करिएगा ताकि मैं जान सकूँ मेरा ये वीडियो कहाँ तक जा रहा है। तो उम्मीद करती हूँ ये वाला टिप भी आपको ज़रूर यूज़फुल लगा होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट टिप। जब भी हम रोटी वगैरह बनाते हैं ना तो आप देखते होंगे तवा जो है ना बहुत ज़्यादा गंदा हो जाता है। आप यहाँ पर देख सकते हैं जब कोई पराठा वगैरह जैसे हम बनाते हैं ना तो ऑयल जलता है ना तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा काला काला सा हो जाता है। तो इसको हम आज क्लीन करेंगे कॉलगेट की हेल्प से। तो यहाँ पर हमें थोड़ा सा कॉलगेट इस तरीके से तवे पर लगा देना है।
कॉलगेट जो होता है ना, वो क्लीनिंग का काम बहुत ही अच्छे से करता है। उसके बाद हमें इसमें थोड़ा सा पानी इस तरीके से डाल देना है। नॉर्मली हम इसको साफ़ करने के लिए इस तरीके का आयरन स्क्रबर जो होता है ना, वो यूज़ करते हैं। पर आज हम इसका यूज़ करने के बजाय ये जो दवाई के पैकेट्स आते हैं ना, इनका यूज़ करेंगे। अक्सर हम इनको फेंक देते हैं, पर इससे है ना बहुत ही अच्छी क्लीनिंग होती है। जो आयरन के जो ये बर्तन होते हैं, लोहे की कढ़ाई वगैरह हो या तवा जो होता है ना, बहुत ही अच्छे से साफ़ होता है। तो इस तरीके जो दवाई के खाली पैकेट्स होते हैं ना, आप वो लीजिए और इस तरीके से रब करते जाइए, स्क्रब करिए, तो तवा जो है ना बहुत ही अच्छे से साफ़ हो जाता है। यहाँ पर आपको साफ़ करके दिखा रही हूँ, आप देख सकते हैं जो इसके अंदर की जितनी भी गंदगी और कालिक जो जमा हो गई थी ना, ऑयल वगैरह का जो लेयर जमा हो गई थी, वो सब अच्छे से निकल जाती है। तो यहाँ पर आपको आयरन स्क्रबर लगाने की ज़रूरत नहीं है, तो यहाँ पर आपकी होगी थोड़ी सी बचत भी। तो ये जो हम दवाई के पैकेट्स को फेंक देते हैं ना, इनका भी हम लोग यूज़ भी कर पाते हैं और साथ ही साथ हमारा काम जो है वो बेहद आसान भी हो जाता है। और सबसे अच्छी बात, इससे क्लीनिंग भी बहुत अच्छी होती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो तवा है ना, पहले के मुकाबले बहुत ज़्यादा साफ़ हो चुका है। तो एक बार इसको ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। उम्मीद करती हूँ ये वाला टिप भी आपको ज़रूर यूज़फुल लगा होगा। चलिए देख लेते हैं हमारी नेक्स्ट टिप कौन सी है। कई बार ऐसा होता है कि जब हम दाल बनाते हैं ना, तो उसका जो पानी होता है ना, वो निकल के बाहर आता है कुकर से। तो आज एक तरीका बताने वाली हूँ जिससे आपका जो दाल का पानी है ना, वो बिल्कुल भी कुकर से बाहर नहीं आएगा। तो हम जैसे दाल बनाते हैं ना, नमक हल्दी वगैरह रखने के बाद आप उसमें थोड़ा सा घी रख दीजिए। तो घी रखने से क्या होता है ना कि एक तो दाल हमारी बहुत ज़्यादा टेस्टी भी बनती है और साथ ही साथ जो ढक्कन से निकल के उसका जो पानी निकल के आता है ना, वो भी आपको दिक्कत यहाँ पर नहीं होगी। तो यहाँ पर नमक हल्दी रखने के बाद हल्का सा घी रख दिया है मैंने। उसके बाद आपको ढक्कन लगाकर दिखाती हूँ। जब इस पर सीटी मारेगा, बिल्कुल भी जो दाल है ना, वो कुकर से बाहर नहीं आता है। तो बहुत ही अच्छी सी यूज़फुल टिप है, एक बार इसको ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। जब भी हम नूडल्स वगैरह बॉईल करते हैं या पास्ता हो गया, मैक्रोनी हो गया, तो कुछ बातों का अगर हम ध्यान देना तो हमारे ये जो नूडल्स होते हैं ना, बिल्कुल भी स्टिकी नहीं होते हैं, क्योंकि बहुत लोगों की शिकायत होती है कि जो हमारे नूडल्स, मैक्रोनी वगैरह जो होते हैं ना, वो स्टिकी बन जाते हैं। तो जब भी आप इनको बॉयल करिए ना, तो नमक तो हम ऐड करते ही हैं, साथ ही साथ आप उसमें थोड़ा सा ऑयल ऐड कर दीजिए, कोई सा भी कुकिंग ऑयल जो आप यूज़ करते हैं वो ऐड कर दीजिएगा ना, तो ये बिल्कुल भी स्टिकी नहीं बनेंगे। साथ ही साथ कुछ बातों का अगर हम और ध्यान देना तो ये बहुत ही अच्छे से खिले खिले बनते हैं। आपको क्या करना है कि इसको हमें ओवर कुक नहीं करना है, मतलब हंड्रेड परसेंट इसको कुक नहीं करना है, सेवेंटी टू एट्टी परसेंट आप इसको बॉयल करिए और उसके बाद आप इसको पानी से निकाल लीजिए। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं ये हमारा जो बहुत ही अच्छे से आ, पक चुका है, सेवेंटी टू एट्टी परसेंट ये हो चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, इसको ड्रेन कर लेंगे। तो इस तरह की कोई जालीदार बर्तन लेकर आप इसका जो सारा पानी है ना वो ड्रेन कर लीजिए। उसके बाद उसी वक्त हमें ठंडे पानी से इसको वॉश कर लेना होता है। तो क्या होता है कि एक तो ये स्टिकी नहीं होता है, साथ ही साथ जो इसका कुकिंग प्रोसेस है ना वो भी बंद हो जाता है, जिससे ये बिल्कुल भी चिपचिपे नहीं बनते हैं। और इस तरीके से ठंडा होने के बाद आप थोड़ा सा ऑयल इसमें और इस तरीके से डालकर उसको अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा, तो ये बिल्कुल भी स्टिकी नहीं बनेंगे। तो ये तो कुछ बातों का अगर आप ध्यान देंगे ना तो आप आपके जो नूडल्स होते हैं वो बहुत ही अच्छे बनेंगे। तो ज़रूर एक बार ट्राई करके देखिएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट टिप।
हमारे जो ये टीवी के रिमोट्स जो होते हैं ना, अगर कभी गलती से हाथों से फिसल जाए, अगर ज़मीन पे गिर जाता है ना, तो ये टूटने का बहुत ज़्यादा चांसेस इसके रहते हैं। तो इसको बचाने के लिए, सेफ़ रखने के लिए आप यहाँ पर यूज़ करिए इस तरीके का जो रबर बैंड होता है ना, मिठाई के डब्बों वगैरह में मिलता है, या फिर आ, इसको हम रखते हैं अपने kitchen वगैरह में यूज़ करने के लिए। तो इस तरीके के दो रबर बैंड ले लीजिए और आगे पीछे की तरफ इस तरीके से लगा दीजिए। तो जब ये गिरेगा ना तो ये डायरेक्ट ज़मीन के कांटेक्ट में ना रहकर ये रबर जो है उसको सेव कर लेगा, जिससे हमारा जो ये रिमोट होता है ना ये ब्रोक होने से बच जाएगा। तो ये छोटे छोटे तरीके होते हैं जिनसे हम अपनी काफ़ी सारी जो बचत कर सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ ये वाला हैक भी यूज़फुल लगा होगा। देखते हैं नेक्स्ट टिप। नेक्स्ट टिप यहाँ पर हमारी दवाई से रिलेटेड है। जो इस तरीके के सिरप होते हैं ना, तो इसकी जो सील होती है ये बहुत ज़्यादा टाइट होती है। कभी कभार तो हम इसको हाथों से पकड़ के खोलते हैं तो ये खुल जाती है, लेकिन कभी कभार इतनी ज़्यादा टाइट होती है ना कि ये खुलती नहीं रहती है। तो इस तरीके से आप एक नाइफ़ ले लीजिए और इस तरीके से आप उसको जो वहाँ पर जॉइंट होता है ना, ऊपर का कैप और नीचे का जो राउंड सर्कल वाला जो लिड होता है वो इस तरीके से जॉइंट वहाँ पर रहता है। बस हल्का सा नाइफ़ से आप इस तरीके से अगर कर दीजिएगा ना तो वो उसकी जो लेयर है ना वो वहाँ से टूट जाती है, जिससे आप जो इस बॉटल की जो कैप है ना बहुत ही ईजिली खोल सकते हैं। तो ज़रूर एक बार ट्राई करके देखिएगा। तो दोस्तों ये थे आज के कुछ यूज़फुल टिप्स और ट्रिक्स। उम्मीद करती हूँ लाइफ में कभी ना कभी आपको ज़रूर काम आएंगे और आपके मुश्किल कामों को आसान बनाएंगे। वीडियो अच्छा लगा है तो इसे एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पे अगर आप पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। और इनमें से आपको कौन सी टिप सबसे ज़्यादा यूज़फुल लगी है कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करिएगा। कल फिर मिलती हूँ ऐसी एक नए वीडियो के साथ कुछ नए टिप्स और ट्रिक के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। Good bye.